नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update और आज 27 जुलाई का हेल्थ बुलेटिन जिला प्रशासन ने जारी कर दिया है, जिसमें बताया है कि जिले में आज 90 नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं, जबकि चौरानवे मरीज स्वस्थ होकर वापस अपने घर लौटे हैं। जिले में जिस तेजी से कोरोना वायरस के केस सामने आ रहे हैं, उसी तेजी से मरीज स्वस्थ होकर भी वापस अपने घर लौट रहे हैं। लेकिन चिंता की बात यह है कि लोग लापरवाही कर रहे हैं और कोरोना वायरस को हल्के में ले रहे हैं, जिसका नतीजा ये है कि कोरोना की चेन को तोड़ना मुश्किल हो गया है। आज जिला प्रशासन द्वारा जो हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है, उसमें बताया गया है कि जिले में आज 90 नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं, जबकि चौरानवे मरीज स्वस्थ होकर वापस अपने घर लौटे हैं। जिले में अभी तक 16,946 सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से 1508 नागरिक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव मिल चुके हैं, जबकि 1046 मरीज इसमें से स्वस्थ होकर वापस अपने घर लौट चुके हैं। लेकिन दुख की बात यह है कि आठ मरीज अब तक कोरोना वायरस के कारण अपनी जान गंवा चुके हैं। फिलहाल जिले में चार सौ चौवन एक्टिव मरीज हैं, जिनका अलग-अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है या फिर अधिकांश मरीजों को होम आइसोलेट किया गया है। जो एक्टिव मरीज है उनमें से 18 विभिन्न अस्पतालों में भर्ती है, 75 जिला कोविड केयर सेंटर में एडमिट है, जबकि 361 मरीज होम आइसोलेट किए गए हैं। अभी तक जो सैंपल्स लिए गए हैं उनमें से 14,787 नागरिकों की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है, जबकि 651 सैंपल्स की रिपोर्ट आना अभी बाकी है। आज जिले में जो 90 पॉजिटिव मरीज कंफर्म हुए हैं उनमें से बावन Rewari शहर से है, 17 धारूहेड़ा से है, 8 करनावास से है, 5 बावल, एक एक गोकलगढ़, आलमगीर, राजपुरा, बिठवाना, माजरा स्वराज, गोठड़ा टप्पा खोरी, राजावास, नांदा व सुंदरोज से संबंधित है। जबकि ठीक होने वाले मरीजों में 60 Rewari शहर से, 14 धारूहेड़ा से, 10 बावल से, 3 करनावास से, दो दो भूरथल जाट व पदियावास से और एक एक मरीज सुधराना, राजावास व बाड़ावास से संबंधित है।